Hello friend, welcome to my new video. और आज की इस वीडियो के अंदर फ्रेंड मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी एक नॉर्मल pendrive को Bootable Pandrive बना सकते हो, ताकि उस pendrive का यूज़ करके आप अपने कंप्यूटर या laptop के अंदर जब भी आपको विंडो इंस्टॉल करना है दोबारा से, तो आप जो उसका यूज़ करके एक जो है फ्रेश न्यू विंडो जो है इंस्टॉल कर सको। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कैसे आप एक नॉर्मल pendrive को Bootable Pandrive के अंदर चेंज कर सकते हैं, कैसे आप उसको जो है Bootable Pandrive बना सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड आज का वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि ऐसे यूजफुल कंटेंट मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड अपने एक नॉर्मल pendrive को Bootable Pandrive में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आपको एक pendrive चाहिए। pendrive आपका एट जी बी या फिर इससे ऊपर का होना चाहिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एट जी बी के बजाय आप सिक्सटीन जी बी या फिर इससे ऊपर का यूज़ करें। मेरे पास थर्टी टू जी बी का pendrive है तो मैं इसको यूज़ करूंगा। उसके बाद फ्रेंड pendrive के बाद आपको करना क्या है, आपको एक I S O image file होती है उसको डाउनलोड कर लेना है। मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो मैंने पहले ही डाउनलोड करके रख लिया था, आप देख रहे हैं ये रहा। ये एक फ़ाइल है जिसको हम I S O image file बोलते हैं। ये विंडो 10 की है। अगर आपको अपनी pendrive को जो है विंडो 7 के लिए Bootable Pandrive बनाना है तो आपको जो ये I S O image file है ये विंडो 7 की डाउनलोड करनी पड़ेगी। अगर आप 8 के लिए बनाना चाहते हैं तो आपको विंडो 8 की I S O image file download करनी पड़ेगी। मैं यहाँ पर विंडो 10 के लिए बना रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर विंडो 10 की I S O image file जो है डाउनलोड करके रखी हुई है। अगर आप 11 जो है विंडो 11 के लिए बना रहे हैं तो आपको विंडो 11 की I S O image file download करके रखनी पड़ेगी। तो आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर विंडो 10 की जो है I S O image download करके रखी हुई है और इसका साइज़ आप देख रहे हैं five point forty seven G B का है, तो इसका साइज़ थोड़ा बड़ा होता है। तो आप जो है अच्छे नेटवर्क का यूज़ करना तो ये जो है थोड़ा फास्ट डाउनलोड हो जाएगा। तो मैंने विंडो 10 के लिए जो है मैं यहाँ पर Bootable Pandrive बना रहा हूँ। ये जो मेरा थर्टी टू जी बी का pendrive है मैं इसको विंडो 10 के लिए जो है Bootable Pandrive बना रहा हूँ, ताकि मैं अपने कोई भी कंप्यूटर या फिर laptop के अंदर विंडो 10 को जो है ईजिली इंस्टॉल कर सकूँ। तो Bootable Pandrive बनाना काफ़ी ईजी है। आपको सिंपली करना क्या है, सबसे पहले आपको एक pendrive लेना है, उसके बाद ये I S O image को डाउनलोड कर लेना है। जो भी विंडो आप जो है डालना चाहते हैं अपनी pendrive के अंदर वही I S O image आपको डाल देना है। और I S O image कैसे डाउनलोड की जाती है इसके ऊपर भी मैं नेक्स्ट जो है वीडियो बनाने वाला हूं, तो आपको जो है बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है। अगर आपको पता है तो आप जो है उसको फटाफट डाउनलोड कर लीजिए, नहीं पता है तो मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनाने वाला हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन करना है। जैसे आप गूगल क्रोम को ओपन करेंगे आपको ऊपर सर्च बार पे क्लिक करना है और टाइप करना है R U F U S. ये वाली वेबसाइट आएगी R U F U S dot I E, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। फ्रेंड बिल्कुल छोटा सा सॉफ्टवेयर है और काफ़ी पुराना और ट्रस्टेड सॉफ्टवेयर है।
तो आपको जो है इसे डाउनलोड कर लेना है। ये इसका साइज़ आप देख रहे हैं सिर्फ 1.3 एम बी का इसका साइज़ है। तो आपको जो है इसे डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख रहे हैं ये इसका वर्जन है और साथ में जो इसका साइज़ लिखा हुआ है तो ये 1.3 एम बी का ही सॉफ्टवेयर है, तो ज़्यादा नहीं है। हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे थोड़ा प्रोसेसिंग होगा और ये डाउनलोडिंग जो है लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है ये डाउनलोडिंग लगना स्टार्ट हो गया है। तो मैं फटाफट से जो इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। आज नेट यार थोड़ा बहुत, थोड़ा नहीं बहुत ही ज़्यादा जो है वीक है, इसलिए इतना टाइम ले रहा है। ज़्यादा बड़ा सॉफ्टवेयर है ही नहीं, सिर्फ 1.3 एम बी का सॉफ्टवेयर है और इतना टाइम ले रहे हैं। तो फ्रेंड आप देख रहे हैं जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो चुका है। अभी हम इसको यहाँ से कट कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको अपनी फ़ाइल को ओपन करना है और हम यहाँ पर जो है डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। और आप देख रहे हैं यहाँ पर जो हमारा सॉफ्टवेयर है इसके ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे और इसको फटाफट से जो है अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के अंदर जो है इंस्टॉल करेंगे। तो फ्रेंड आप देख रहे हैं जैसे आप अपने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे तो ये इंस्टॉल करते ही आपके सामने जो ओपन हो जाएगा। अभी आपको करना क्या है, आपको अपने सीपीयू के अंदर अपना pendrive लगा देना है। तो मैं pendrive लगा देता हूँ। जैसे आप pendrive को लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिक से जो है आपकी pendrive को सेलेक्ट कर लेगा। तो हम थोड़ा वेट करते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर थर्टी टू जी बी का जो pendrive यहाँ पर ऑटोमेटिक जो सिलेक्ट हो गया है। उसके बाद आप यहाँ पर देख रहे हैं डिस्क और आईएसओ इमेज, तो यहाँ से आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं। अगर आपका कोई दूसरा सिलेक्ट है तो यहाँ पर जो आपको आईएसओ इमेज को सिलेक्ट रखना है और उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना और जहाँ पर भी आपकी आईएसओ इमेज फाइल जो आपने डाउनलोड करके रखी हुई है तो उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद जहाँ पर भी हमारी आईएसओ इमेज फाइल है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर विंडो 10 ये रहा। उसके बाद जो है हम अपनी आईएसओ इमेज फाइल को जो है यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आप जो भी सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि अगर आप विंडो 7 के लिए डाउनलोड की रखी है तो आपने जो है विंडो 7 वाली सिलेक्ट कर लेनी है। जो भी विंडो की आपने डाउनलोड की है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरे पास यहाँ पर विंडो 10 की है और मैं विंडो 10 की ही जो है Bootable Pandrive बना रहा हूँ, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद हम ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो ये सिलेक्ट हो जाएगी। उसके बाद फ्रेंड आपको करना क्या है, आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं। आपको सिंपली यहाँ पर स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक वार्निंग मिलेगी कि आपकी pendrive के अंदर जितना भी डाटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा। तो आप जो है इसको ओके कर दीजिए। जैसे आप इसको ओके करेंगे तो ये सबसे पहले आपकी जो pendrive है इसको फॉर्मेट करेगा। उसके बाद जो है इस, इसके अंदर जो है आपकी जो है Bootable Pandrive बनने के लिए जो प्रोसेसिंग चलने लग जाएगी। तो यहाँ पर जो है तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, डिपेंड करता है आपके सिस्टम के ऊपर, तो आपको थोड़ा वेट करना है। जब ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी तब जो है आपकी pendrive एक Bootable Pandrive बन जाएगी। तो मैं ऐसे जो है थोड़ा सा वीडियो को फास्ट मोड में कर रहा हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो थोड़ा लंबा हो चुका है। तो फ्रेंड आप देख रहे हैं जो बूट का प्रोसेस था वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अभी आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपली यहाँ पर जो है क्लोज़ के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लोज़ पर क्लिक करेंगे जो आपकी pendrive है वो Bootable Pandrive बनके जो है तैयार हो चुकी है। और अभी जो है मैं आपको फाइल को ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो हमारी pendrive आप देख रहे हैं ये वाली हमारी pendrive है और मैं यहाँ पर जो क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। इसका साइज़ भी आप देख सकते हैं थर्टी टू जी बी था। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं इतना जो है हमारी जो है pendrive का साइज़ जो है यहाँ पर जो है फुल हो चुका है। और इस तरीके से जो है आप अपनी कोई भी नॉर्मल pendrive को Bootable Pandrive बना सकते हो। और जैसे मैं इसको ओपन करूँगा तो आप देख रहे हैं जितने भी सेटअप है, बूट, सोर्स, स्पोर्ट्स फाइल जितनी भी होती हैं, जो भी विंडो pendrive के अंदर होती है वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और इसी तरीके से आप अपनी नॉर्मल pendrive को Bootable Pandrive बना सकते हैं। अब ये जो नॉर्मल pendrive को हमने Bootable Pandrive के अंदर कन्वर्ट किया है, इस pendrive से आप किसी भी लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर अगर आपको दोबारा विंडो इंस्टॉल करना है, कोई भी नए कंप्यूटर के अंदर आपको दोबारा न्यू विंडो डालना है, लैपटॉप में न्यू विंडो डालना है, या फिर आपकी विंडो के अंदर कोई दिक्कत आ गई हो और आप चाहते हैं कि मैं दोबारा से नया विंडो डालूं, तो आप जो है ईजिली से जो है विंडो डाल सकते हैं। और विंडो कैसे डाली जाती है इसके ऊपर भी मैंने जो है वीडियो बना रखा है। वो वाला वीडियो आपको जो है ऊपर आई बटन में और वीडियो का लिंक जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आप जो उस वीडियो को देख के जो है अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर अगर आपको विंडो डालना है तो आप उस वीडियो को देख के विंडो भी डाल सकते हैं। I hope कि आज का वीडियो आपको काफ़ी अच्छा और यूज़फुल लगा होगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा था लेकिन काफ़ी यूज़फुल है। तो वीडियो कैसा लगा है comment करके ज़रूर बता देना। मिलते फ्रेंड ऐसी एक और नेक्स्ट वीडियो में।